शेख, कोई अमानत दिया है पैसे के ज़रिए पैसा रखने के लिए और उसको पता है कि वो जब मांगेगा वो दे देगा, तो वो यूज़ कर सकता है क्या अमानत पैसा?
नहीं, बिल्कुल नहीं कर सकता है। अमानत आपको जिसने दिया है पैसे की शक्ल में या किसी और शक्ल में, जैसा उसने दिया है आपको वैसा ही रखना है, उसको उसको यूज नहीं करना है कि ये एक हजार रुपया अमानत है तो मैं बाद में दूसरा एक हजार लौट दूंगा, इसको आज यूज कर लूं। आप उसको यूज नहीं कर सकते हैं। अगर उसकी इजाजत के बगैर आप यूज कर रहे हैं तो ये जायज नहीं है। अलबत्ता अगर सामने वाला आपको इजाजत दे देता है तो आप यूज कर सकते हैं, लेकिन ऐसी सूरत में फिर वो चीज अमानत नहीं रह जाएगी, फिर वो चीज कर्ज बन जाएगी। फ़िक़्ह में एक कायदा है कि इदा अदनल मूदे लिल मूदा लहू बितसर्रुफ फिल वदीआ अस्बह कर्ज़न या अस्बहतिल वदीअतु कर्ज़न। ये कायदा, इसका मतलब ये है कि अमानत रखने वाला जिसके पास अमानत रखा है, अगर उसे तसर्रुफ की इजाजत दे दे उस अमानत के अंदर, तो वो अमानत फौरन कर्ज की शक्ल में तब्दील हो जाती है, तो वो कर्ज के हुक्म में हो जाएगा, वो अमानत नहीं रह जाएगा। खुलासा ये है आपके सवाल के जवाब में कि अमानत में आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, जैसा दिया गया है वैसा ही रखना है।